नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर सर्वप्रथम आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त किया जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन में लॉन्ग है, जो एक डिटेल्ड एनालिटिकल पर्सनैलिटी को इंडिकेट करता है, जिसके कारण हर काम को सोच विचार के करना, अपने आप को प्री प्लान रखना, लाइफ में एक एक स्टेप फूक फूक करके रखना और पेशेंस बहुत अच्छा देखने को मिलना। इसीलिए किसी भी चीज़ को पाने की चाहत बहुत अच्छी देखने को मिलती है और थोड़ा डिटेल्ड एनालिटिकल पर्सनैलिटी होने के कारण हर बात के जड़ तक जाना और स्टेप बाय स्टेप काम करने की युक्ति को यहाँ पर यह दर्शाता है। तो आप जैसे जातकों के जीवन में सफलता मिलती है लेकिन देरी से मिलते हुए देखने को मिलती है, और जब सफलता मिलती है तो वो लगातार जो है आपको शुभ परिणाम देते रहते हैं। ऐसा नहीं होता कि एक बार सफलता है फिर उसके बाद डाउनफॉल आया फिर उसके बाद वापस से सफलता, ऐसा नहीं रहता है। जब इस प्रकार के थोड़े बहुत भी गैप मेंटेन होते हैं तो ये अधिक खर्चीलेपन की निशानी होता है। खर्चों पर नियंत्रण कम होता है, पैसा कम हाथ में रुकता है और इस कंडीशन में रॉयल्टी बेस्ड पर्सनैलिटी ज़्यादा होती है, इसीलिए अपने लग्जरीज कंफर्ट के रिगार्डिंग कभी कोई सेक्रीफाइस नहीं कर पाते। आप जैसे जातक सुन भी सबकी लेते हैं लेकिन अंततः करते अपने मन की हैं। लिटिल फिंगर के लेंथ तकरीबन ठीक है क्योंकि थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर्थ तक पहुंच पा रहा है, तो कम्युनिकेशन स्किल या मार्केटिंग स्किल और वर्क मैनेजमेंट बहुत बढ़िया होता है। अर्थात जो भी काम आप अपने हाथ में लेंगे अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन कर पाएंगे और किसी भी प्रकार का शर्मीलापन, हिचकिचाहट बातचीत में नहीं देखने को मिलता। और कमिटमेंट भी जो करते हैं बहुत स्ट्रॉन्ग करते हैं, जिसके तहत अपने कमिटमेंट को फुलफिल कर पाते हैं, डॉक्यूमेंटेशन फाइलिंग को अच्छे से मेंटेन कर पाते हैं और एक समय पर एक से ज़्यादा काम भी ईजिली हैंडल टेकल कर पाने की योग्यता ये देता है। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर के लेंथ में देखेंगे तो दोनों के लेंथ में बहुत हल्का सा ही फ़र्क है। थर्ड फिंगर के लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो ये रिस्क टेकर बनाता है, अर्थात कोई नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटेंगे। लीडरशिप क्वालिटीज़ जुपिटर के फिंगर के कारण अच्छी रहेगी, लेकिन रिस्क टेकिंग नेचर मेनली आपका रहेगा। और क्रिएटिविटी, आर्टिस्टिक क्वालिटी होने के कारण हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन, माइनर चेंजेस और रॉयल्टी बेस्ड पर्सनैलिटी बेसिकली यह देता है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच देती है। तो हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढाल पाने में सक्षम दिखाई आप पड़ रहे हैं। बहुत कम आपकी क्लोज फ्रेंड्स या क्लोज कलीग्स रहेंगे, लेकिन जिनसे भी संबंध रहेंगे बहुत मधुर रह पाएंगे। फिंगर के जो नोट्स हैं वो यहाँ डेवलप क्लियर कट नहीं है, जो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी होता है। तो डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। फेलेंजर्स की वैसे स्थिति यहाँ पर ठीक है, इंटरनल मार्क्स यहाँ डेवलप ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता वैसे ठीक रहने वाला है और थंब का साइज यहाँ पर आपका शॉर्ट है। तो टू द पॉइंट बात करना, सुनना ही ज़्यादा पसंद करेंगे और फ्लेक्सिबल नेचर एटीट्यूड रहेगा, तो बहुत जल्दी अपने लिए गए निर्णय, बनाए गई योजना में परिवर्तन कर पाने में सक्षम रहेंगे।
यव का चिन्ह है लेकिन प्रॉपरली डेवलप्ड नहीं है। तो यहाँ पर जब यव का चिन्ह प्रॉपरली डेवलप नहीं होता, ऐसे छोटे छोटे गैप्स हो जाते हैं इसमें, तो एकाएक धर्म के प्रति विश्वास उठता है और एकाएक धर्म के प्रति बहुत ज़्यादा ही विश्वास आता है। इस कंडीशन में ये कॉम्बिनेशन क्या करेगा कि आपको कोई काम कंसिस्टेंसी में नहीं करने देगा, रुक रुक करके काम करते हुए या फिर काम में बार बार परिवर्तन करते हुए भी देखने को मिलते हैं। तो फोकस में कमी या कंसिस्टेंसी में कमी यह देता है, इसलिए यहाँ पर मेडिटेशन का सजेशन दिया जाता है। और धार्मिक क्रियाकलाप के अंतर्गत खासकर दान धर्म जो है ज़्यादा आपको करना चाहिए। इससे यव का चिन्ह जब प्रोमिनेंट डेवलप्ड हो जाएगा या फिर प्रोमिनेंट रिजल्ट जब देने लगेगा तो उस कंडीशन में आलिशान घर का सुख अथवा सारी प्रकार की सुख सुविधा, समृद्धि, धन, वैभव, कीर्ति और ग्रेस्पिंग स्किल यानी सीखने समझने की सक्षमता, यानी ये छह चीज़ें आपकी फिर बढ़ना शुरू हो जाएगी। पाम का जो आपका स्ट्रक्चर है उसको यहाँ पर अगर हम देखें तो ये एक प्रकार से तकरीबन स्क्वेरिश पाम में ही कन्वर्ट हो रहा है। इसको ज़्यादा लंबाई में या ज़्यादा चौड़ाई में नहीं कहेंगे। इस प्रकार का जब पाम होता है तो शारीरिक मेहनत या मानसिक मेहनत अच्छे से कर पाने में सक्षम होते हैं और तीव्र गति से एक्शन लेकर के जीवन में प्रगति करते हुए देखने को मिलते हैं। यहाँ बात करेंगे गुरु के क्षेत्र के विषय में, तो सबसे पहली बात जो गुरु पे अच्छी दिखाई पड़ रही है वो है क्रॉस का चिन्ह। क्रॉस का चिन्ह मैरिड लाइफ के लिए, फैमिली लाइफ के लिए बहुत अच्छा होता है। इस कंडीशन में आप जैसे जातकों का फैमिली में जो रुतबा है बहुत अच्छा देखने को मिलता है और मेजर डिसीजन आपके बिना लिए नहीं जाते। वैसे ही कार्य क्षेत्र में भी मान सम्मान प्राप्त करने की युति यहाँ पर ये देता है। अब यहाँ पर क्रॉस का साइन सबसे अच्छा जो परिणाम देता है वो मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग देता है, क्योंकि इस कंडीशन में जो बच्चे हैं वो भी बहुत ज़्यादा लायक देखने को यहाँ पर मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो एक प्रकार से जितनी भी प्रोग्रेस लाइन है ये सब बहुत एम्बिशियस नेचर अप्रोच देती है, यानी महत्वाकांक्षी बनाती है, जिसके तहत कभी भी अपनी इच्छा मनोकामनाओं को एक प्रकार से कम नहीं करती है। इच्छा मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए जो जुनूनियत चाहिए होता है वो देखने को मिलता है। गुरु पे कोई रेक्टेंगल या स्क्वायर जैसा साइन नहीं है, अगर वो बन जाता तो प्रॉस्पेरिटी एंड प्रॉपर्टी बढ़ने में आने में ज़्यादा समय नहीं लगता। तो यहाँ पर मेरे तरफ से यही सजेशन रहेगा कि आप जितना हो सके दान धर्म में ज़्यादा ध्यान देवें और सोशल वर्क के अतिरिक्त काम करना शुरू करें। सोशल वर्क में कुछ भी हो सकता है, गरीबों की सेवा हो गई, अनाथ आश्रम में काम कुछ हो गया, मंदिरों का निर्माण कार्य हो गया। क्योंकि जब इस प्रकार के काम करेंगे तो गुरु बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड करेगा, क्योंकि क्रॉस तो है ही, स्क्वायर या रेक्टेंगल कुछ भी ये साइन अगर बनता है तो लाइफ में प्रॉस्पेरिटी और प्रॉपर्टी, पद, सम्मान, ये चारों चीज़ें आपके जीवन में बढ़ेगा और ये कार्य क्षेत्र से लेकर के घर परिवार सब में उन्नति लेकर के आएगा और प्रोटेक्शन लेकर के आएगा। तो इस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। और जो आड़ी रेखा है ये दयालु व धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति को भी दर्शाता है। तो आप जैसे जातक दिल के बहुत बड़े होते हैं, जो व्यक्ति दिल का बहुत बड़ा होता है, ज़्यादा खर्च करते समय, किसी की मदद करते समय सोचते विचारते ज़्यादा नहीं है, पूरा एकदम हाथ खोल करके खर्च करते हुए या फिर दूसरों की मदद करते हुए या फिर जग कल्याण के लिए काम करते हुए देखने को मिलता है, तब ऐसी आड़ी रेखा गुरु वाले और हृदय रेखा गुरु पर आती हुई देखने को मिलती है, जो दयालु और भावुक किस्म की प्रवृत्ति को भी दर्शा रहा होता है। तो वैसे देखा जाए तो जो गुरु की स्थिति है वो बहुत बढ़िया है, जो कि अच्छे नॉलेजेबल पर्सनैलिटी को और सोसाइटी में अच्छे स्टेटस प्राप्त करने जैसे योगों को निर्मित कर रहा है। शनि के ऊपर देखेंगे तो जब भी हृदय रेखा से शनि की रेखा निकलती है तो इसे ट्रुथ लाइन कहते हैं। इस कंडीशन में झूठ, फरेब, दिखावटीपन थोड़ी जो है कम देखने को मिलती है। सच्चाई का साथ देने वाले व न्यायप्रिय किस्म का व्यक्तित्व यह उत्पन्न करता है। इसे अपॉर्चुनिटी लाइन भी कहते हैं और जीवन में अपॉर्चुनिटीज़ की कोई कमी नहीं होती। जब भी वी सिंबल का साइन होता है तो खर्चे हमेशा दो अलग माध्यमों से हो रहे होते हैं। जैसे खुद का भी आप खर्चा बियर कर रहे हैं, अपने फैमिली का भी कर रहे हैं, फिर दूसरे लोगों का भी कर रहे हैं, इस प्रकार से खर्चे अलग अलग माध्यम से होते हैं। लेकिन वी सिंबल इस बात को एश्योर करता है कि जीवन में कभी भी आपको धन की और भाग्य की कोई भी कमी होने नहीं वाली है। इसके इसके कंपैरिजन में जितनी भी छोटी छोटी रेखाएँ, ये टेम्परेरी बेस्ड अर्निंग को दर्शा रहे हैं, लेकिन ये इस बात को दर्शा रहा है कि आपका ओल्ड एज ओल्ड एज यानी Hastrekha अनुसार 54 हो जाता है 54 के बाद का समय बहुत अच्छा आपका रहने वाला है, क्योंकि उस समय भाग्य की प्रबलता बहुत रहेगी, बच्चे लायक बहुत निकलेंगे तो बच्चों से लाभ मिल पाएगा, सेवा अच्छा दूसरों से मिल पाएगा। जितने भी जीवन में कर्म किए हैं पुण्य, वो सब उस समय आपका निकलेगा अच्छा। तो ओल्ड एज बहुत कंफर्टेबल और बेनिफिशियल यहाँ रहेगा। सारे डिज़ायर एम्बिशन यहाँ कंप्लीट हो जाने वाले आपके रहेंगे। भाग्य रेखा की स्थिति की अगर बात की जाए तो जीवन रेखा इसमें इसमें आकर के ज्वाइंट हुआ है। तो जब भी जीवन रेखा से भाग्य रेखा मिल जाती है कैसे भी, तो ये सेल्फ मेड लक लाइन को क्रिएट कर देती है, यानी अपना भाग्य खुद के द्वारा उत्पन्न करना और अपने मेहनत से जो है भाग्यशाली होना या मेहनत से सारे काम करना। आपके जीवन में सबसे ज़्यादा कठिन समय भाग्य को लेकर के या कर्म को लेकर के जो था यहाँ पर, वो दिखाई पड़ रहा है तकरीबन ट्वेंटी सिक्स सेवन से लेकर के अराउंड थर्टी टू का पीरियड। इस पीरियड में संघर्ष जीवन में पैसों के रिगार्डिंग, करियर के रिगार्डिंग ज़्यादा दिख रहा है। फिर उसका यहाँ पर लकलाइन सीधे गई, फिर एक हल्का सा यहाँ पर गैप आया है। और अगर इस समय को यहाँ जज करेंगे तो ये निकलेगा फोर्टी थ्री से लेकर के फोर्टी सेवन के मिड में, यानी इस पीरियड में भी अर्निंग में डिफ़िकल्टीज होना और अननेसेसरीली एक्सपेंसेस होना, ये सारे कॉम्बिनेशन आ रहे हैं। फिर उसके बाद ये रेखा जो है हृदय रेखा पे आकर के रुकी है। तो हृदय रेखा पे जब भी भाग्य रेखा रुकती है तो अधिकतर काम जो है आधे अधूरे होते हैं या फिर एन वक्त पर आकर के काम रुकता है। लेकिन कोई भी काम एक मेहनत में नहीं हो पाता, एक से ज़्यादा बार प्रयत्न या प्रयासों में काम होते हुए देखने को मिलता है। सबसे बड़ी कमी इस कंडीशन में ये रहती है कि हृदय रेखा आपका खुद का इमोशंस है, फीलिंग्स है, और भाग्य रेखा यहाँ पे रुक रहा है तो इसका मतलब आपने अभी तक खुद को नहीं पहचाना, खुद को नहीं जाना। इसीलिए भी भाग्य रेखा रुकती है जब व्यक्ति खुद के डिज़ायर, एम्बिशन, खुद के ड्रीम को लेकर के समझ नहीं पाते कि उनकी आंतरिक रूप से इच्छा क्या है।
तब भी भाग्य रेखा ऐसी हृदय रेखा पर आकर के रुकती है, जिसके कारण इमोशनल डिसीजन लेने के कारण या इमोशनल इन्फ्लुएंस होने के कारण भी अपने भाग्य में जो है कहीं ना कहीं थोड़ा परिवर्तन करते हैं या अपने काम में, अपने अर्निंग सोर्सेज में परिवर्तन करते हुए भाग्य में रुकावट करते हुए पाए जाते हैं। अभी आपका 41 अराउंड एज है। अभी के समय के अगर अकॉर्डिंगली बात करें तो दो अलग अलग प्रकार की स्ट्रेस लाइन यहाँ पर आकर के ज्वाइंट हुई है। अगर इसका हम एज यहाँ पर जज करें तो ये एज अप्रोक्सीमेटली यहाँ पर निकलेगा आपका तकरीबन ये निकलेगा फोर्टी, माफ़ करें थर्टी एट का, और एक और यहाँ पर निकलेगा अराउंड फोर्टी वन एंड टू का। तो ये दोनों पीरियड में हल्का सा जो है आपको मनी लॉसेस होना, हल्का सा करियर के रिगार्डिंग स्ट्रगल या अनसेटिस्फेक्शन मिलना, ये कॉम्बिनेशन रहेगा। लेकिन भाग्य रेखा कहीं भी रुकी नहीं है, इसलिए अंततः करियर में ग्रोथ होने की संपूर्ण संभावना फोर्टी टू के यानी ने, नेक्स्ट ईयर में हंड्रेड परसेंट है। इसके अलावा यहाँ पर देखें सूर्य के बारे में, तो सूर्य और शनि के बीच का ये कॉम्बिनेशन हम देखें तो यहाँ पर आपको हाफ फिश सिंबल की आकृति मिलेगी। हाफ फिश सिंबल इस बात को दर्शाता है कि आप एडवाइस बहुत अच्छा देते हैं, और अगर आप कंसल्टेंसी के लाइन में जाएं या एडवाइजरी की लाइन में जाएं या ऐसे कोई भी काम में जिसमें आप किसी एज अ मीडिएटर कोई वर्क कर रहे हैं, एज अ दो पक्षों के बीच का कोई डील कर रहे हैं या फिर किसी को डील करवा रहे हैं, गाइडेंस कर रहे हैं, सजेशंस दे रहे हैं, तो उन सब सेक्टर में बहुत ज़्यादा ग्रोथ के चांसेस यह क्रिएट करता है। पैसा बहुत मिलता है इन सब क्षेत्रों में, क्योंकि इन सब कॉम्बिनेशंस को विद्या रेखा कहते हैं। तो आप जैसे जातकों का ज्ञान दूसरों के काम बहुत अच्छा आने वाला देखने को मिलता है। अब सूर्य के ऊपर बारीकी से देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको हाफ फिश सिंबल का साइन दिखेगा। हाफ फिश सिंबल का साइन जब भी सूर्य पर होता है तो इसकी कहानी एक अलग होती है। हस्तरेखा में खासकर समुद्र शास्त्र में इस बात का जिक्र है कि जब भी हाफ फिश सिंबल अर्ध मछली का चिन्ह सूर्य पर होगा तो ऐसा जातक पूरी दुनिया में विजय प्राप्त करेगा, लेकिन घर में जाकर के हारेगा। घर में भी आपकी खूब चलेगी, लेकिन इस कंडीशन में ये रहेगा कि घर की जो औरतें हैं, स्त्रियां हैं, उनकी स्थिति थोड़ी ठीक नहीं रहेगी। कैसे ठीक नहीं रहेगी? जैसे स्वास्थ्य संबंधी विषयों में या दूसरे किसी विषयों में कहीं ना कहीं उनको थोड़ी बहुत तकलीफें मिलेगी, लेकिन बाकी जिस जगह जाएंगे, जो किसी से बात करेंगे, उन सब चीज़ों में विजय प्राप्त करेंगे, ये बात निश्चित है। तो यहाँ पर आप हारेंगे कहाँ? घर में आके, क्योंकि बच्चों की बीमारी मिल सकती है, स्त्रियों से कहीं ना कहीं दिक्कत परेशानी आ सकती है। ये थोड़े ऐसे इश्यूज रहेंगे जो सॉल्व कहीं ना कहीं नहीं होंगे या होना बहुत मुश्किल होगा। बस यही कुछ ऐसे जगह रहेंगी जिसमें आपका चल नहीं पाएगा, बाकी हर जगह आप विजय प्राप्त कर पाएंगे। दूसरी बात यहाँ पर देखें तो सूर्य के ऊपर जब भी इस प्रकार से we symbol का साइन होता है तो ये भी वेल्दी पर्सनैलिटी का साइन होता है। वेल्दी पर्सनैलिटी का तात्पर्य हो गया कि समृद्धि युक्त जीवन शैली होती है। धन कुल मिलाकर के ठीक रहता है, बहुत ज़्यादा धन हो या ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता। सुख सुविधा समृद्धि युक्त जीवन शैली, आलीशान घर, अच्छा रहन सहन, खान पान, इस प्रकार का व्यक्तित्व यहाँ यह देखने को मिलता है।
और शिव जी की आराधना करने से भी आप जैसे जातकों को बहुत अत्यधिक लाभ जो है देखने को मिलता है और बहुत अच्छा खासा जिम्मेदारी अपने घर परिवार को उठा पाने में या घर परिवार को उद्धार कर पाने में सक्षम होते हैं, क्योंकि मल्टीपल जब ब्रांचेस अपर पोजीशन में जाते हैं तो बहुत सारे लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप जैसे जातकों के ऊपर आती है। खासकर फैमिली में बहुत अलग अलग लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेते हुए जो है दिखाई पड़ते हैं और इस काबिल भी होते हैं कि दूसरे लोग आपसे उम्मीद लगा सकें। तो ये कॉम्बिनेशन वैसे सूर्य का आपको अंततः विजय प्राप्त करवा रहा है। इसके अलावा यहाँ पर लूप ऑफ ह्यूमर की आकृति बन रही है, जो इस बात को दर्शाती है कि आप कहीं ना कहीं हंसमुख, हास्य कवि व मनोरंजक किस्म के इंसान है, ज़्यादा सीरियस नहीं रह पाते, कहीं ना कहीं दूसरों के साथ अच्छे से घुलना मिलना, अपने व्यक्तित्व से दूसरों को एंटरटेन कर पाना, लोगों को बांधे रखने की सक्षमता, अट्रैक्ट करने की योग्यता, ये सब कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया होता है। और जब भी मरकरी लाइन इस प्रकार से जाता है तो देखिए ये बिजनेस सेंस से अलग बहुत शानदार देता है। तो आप प्राइवेट सेक्टर से बिलोंग कर रहे हैं, आपको इनडायरेक्टली कोई ना कोई बिजनेस या इंडिपेंडेंट वर्क या कंसल्टेंसी में आना चाहिए, क्योंकि इसमें आपका भाग्य बहुत मजबूत है तो आपको पैसा बहुत आएगा। इसके अलावा हृदय रेखा में देखें तो हृदय रेखा में जब भी नीचे की तरफ रेखा जाती है तो माता पिता के अच्छे सेवक या उनको बहुत अच्छा लाभ पहुंचा पाने में या अपने एंसेस्टर्स के लिए बहुत ज़्यादा काम कर पाने में सक्षम दिखाई पड़ते हैं। इसके अलावा यहाँ देखें तो हृदय रेखा की जो स्थिति है तकरीबन ठीक है। आइलैंड का एक फॉर्मेशन आपके यहाँ सूर्य पर्वत के नीचे अवेलेबल है और ये समय रहेगा आपका 46 और 48 का, और उसी समय भाग्य रेखा भी कमज़ोर हुई है, यानी इस समय एक्सपेंसेस आपके हेल्थ के रिगार्डिंग होने वाले रहेंगे। हेल्थ के रिगार्डिंग स्ट्रेस आ सकता है इस पीरियड में। वहीं जो आपकी हृदय रेखा है वो यहाँ पर सीधे निकल के गुरु की तरफ जा रही है और एक शाखा एकदम सीधे जा रही है। इसे कहते हैं विष्णु सिंबल, और इस कंडीशन में अपनी बात को बहुत सही ढंग से समझा पाते हैं। स्टार्टिंग लाइफ टफ होती है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बीतता है या किसी काम को लेकर के टाइम ड्यूरेशन बढ़ता है वैसे वैसे ग्रोथ अच्छा देखने को मिलता है। ये जो सीधी जा रही है ये रेखा वर्कोहलिक नेचर देती है और ऊपर जाने वाली रेखा इमोशनल नेचर देती है, लेकिन कंट्रोल्ड इमोशंस होते हैं, पूरा इमोशंस एक बार में नहीं निकालते हैं, किसी के सामने रोना गाना ये सारी चीज़ें पसंद नहीं होती हैं, लेकिन भाव किस्म की प्रवृत्ति वो दयालु किस्म की प्रवृत्ति इस प्रकार के हृदय रेखा देती है। जीवन में आप पहले फैमिली के ऊपर डिपेंडेंट ज़्यादा रहे हैं या फैमिली के अंडर में ज़्यादा रहे हैं, अंडर कहना ज़्यादा ठीक रहेगा, और फैमिली से जो इंडिपेंडेंसी है वो अराउंड 22 और या 23 के आसपास में आपको मिला है, यानी 22 और 23 में आपने खुद के दम पर काम करना, निर्णय लेना शुरू किया। एक यहाँ पर बहुत हल्का सा आइलैंड का फॉर्मेशन अवेलेबल है सैटर्न माउंट के नीचे। जब इस प्रकार के साइन अवेलेबल होते हैं तो ये हेडेक देते हैं, कहीं ना कहीं मेंटल स्ट्रेस, प्रेशर या एंजाइटी देते हैं, और ये समय आपके जीवन का यहाँ दिखाई पड़ रहा है तकरीबन उम्र 31 के आसपास में, 31-32 का पीरियड।
इसके बाद इससे यहाँ पर एक बहुत मजबूत शाखा जो है आपके मरकरी की तरफ जा रही है। अब ये बारीकी से देखें तो हृदय रेखा को यह एक प्रकार से क्रॉस करते हुए आगे की तरफ बढ़ा है, तो यस मरकरी की तरफ जा रहा है, जो अर्निंग कैपेबिलिटी इंक्रीज कर रहा है थर्टी सिक्स के एज से, और आने वाले समय में और मजबूत शाखा यहाँ पर मरकरी की तरफ जा रही है। तो इसीलिए जब मरकरी की तरफ भाग्य रेखा ऐसी जाने लगे या मस्तिष्क रेखा से रेखा जाए तो ये मनी माइंडेड बनाता है, और इसीलिए आप जैसे जातकों का ध्यान पैसों की तरफ ज़्यादा पाया जाता है अथवा पैसा अच्छा कमा पाते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ की अच्छी तलाश में होते हैं और उसको ग्रैब भी कर पाते हैं। इसीलिए ये सैटर्न पर भी ये भी अपॉर्चुनिटी ही दे रहा है। ये क्या करता है, सिस्टमेटिकली वर्क कराता है। ये जितनी भी रेखा देख रहे हैं आप, ये वाली, ये रेखा ऑर्डरली काम कराती है, बहुत अच्छा बैलेंस और बहुत अच्छा मैनेजमेंट को भी क्रिएट करती है। तो यहाँ पर आपकी जो माइंड लाइन का स्ट्रक्चर है वो कुल मिलाकर के यहाँ पर लॉन्ग है। तो जब भी मस्तिष्क रेखा लंबी होती है तो ये स्मार्ट टाइप के व्यक्तित्व को उत्पन्न करता है, क्योंकि आप जैसे जातकों का जो कॉमन सेंस या सेंस ऑफ ह्यूमर है वो बहुत सही पाया जाता है। इसमें से एक शाखा जब भी ऐसी डिक्लाइन होती है तो ये imaginative type of nature and personality को क्रिएट करता है। नीचे जाने वाली इस माइंड लाइन की एक नेगेटिव पॉइंट ये होती है कि आप जैसे ज़्यादा ईजिली डिस्ट्रैक्ट होते हैं। अदरवाइज देखा जाए तो ये इमेजिनेशन, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी देता है। राइटर फोर्क होता है ये बेसिकली, जो डीप थिंकिंग, रिसर्च या किसी इनोवेशन के काम में या किसी प्रकार के डिटेल्ड नॉलेज में लेकर के जो है जाता है। तो इमेजिनेशन प्लस क्रिएटिविटी को यहाँ पर यह क्रिएट करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो यहाँ पर कोई ना कोई आप जो है अपने मन मुताबिक या पैशन हॉबी को भी फॉलो कर सकते हैं, उससे भी लाभ मिलेगा। और जितनी भी ये रेखाएं सब क्रॉस करके गुजर रही है, ये सब मरकरी ही लाइन है, जो किसी भी प्रकार के इंडिपेंडेंट बिजनेस या वर्क से आपको प्रोग्रेस देती हुई दिखाई पड़ रही है। लाइफ लाइन के ऊपर देख लें तो यहाँ पर देखेंगे कि आइलैंड का फॉर्मेशन इधर अवेलेबल है और ये पीरियड आपके जीवन का रहा है बीस से लेकर के बाईस का। इस पीरियड में आपको हेल्थ और फैमिली के रिगार्डिंग स्ट्रगल का सामना करना पड़ा था। इसके अलावा लाइफ लाइन का जो फ्लो है वो कुल मिलाकर के ठीक चला। सबसे ज़्यादा जो ये फेल करके चला वो समय था आपके जीवन का तकरीबन सत्ताईस से लेकर के तकरीबन छत्तीस। इस पीरियड सत्ताईस से छत्तीस के समय में बहुत ज़्यादा उठा पटक या बहुत ज़्यादा संघर्ष जीवन में रहा। एक सहयोगी रेखा यहाँ पर अवेलेबल हो गई उम्र तकरीबन उनतीस तीस से। तो उनतीस तीस से ये रहा कि स्पाउस का या कहीं ना कहीं दूसरों का सपोर्ट अच्छा मिला, क्योंकि ये जब सपोर्टिव लाइन आती है तो कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़ता है। जितने भी बर्डन है सब खुद के ऊपर जो है एक प्रकार से हैंडल कर आगे बढ़ने की युक्ति देता है। फैमिली के रिगार्डिंग और हेल्थ के रिगार्डिंग एक और स्ट्रगल थर्टी सेवन एंड एट में आया था। अभी के समय के अगर अकॉर्डिंगली बात करें तो अभी तो लाइफ लाइन का फ्लो सुधर रहा है, बाहर की तरफ जा रहा है। तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस बहुत अच्छे हैं कि आने वाले चार साल के अंदर में आपका फॉरेन सेटलमेंट हो सकता है या फिर जन्म स्थान से दूर कार्य करने की युति निर्मित हो सकती है, क्योंकि बाहर की तरफ झुकने वाली ये सभी रेखाएं जन्म स्थान से दूर ही व्यक्ति को लेकर के जाती है। और अंततः फिश सिंबल का साइन है जो कि मोक्ष प्राप्ति के योगों को, धार्मिक होने की युति को, अचानक भाग्योदय अथवा धन प्राप्ति के योगों को निर्मित करता है। जब भी गुरु पर स्क्वायर का साइन नहीं बना हो और केतु पर फिश सिंबल हो तो इस कंडीशन में कोई भी स्टोन पहनना नहीं चाहिए। ये जितनी भी आपने पहनी हुई है अंगूठी, ये क्या करती है कि ये और बेफिजूल का भागादौड़ी या फिर और कहीं ना कहीं संघर्ष को बढ़ाता है। ये टेम्पररी बेनिफिट्स आपको दे सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म बेस्ड बेनिफिट नहीं देते। केतु मोक्ष का कारक है और केतु को मोक्ष कहाँ से मिल पाता है? गुरु के कृपा से, गुरु की जो है दृष्टि से ही मिल पाता है। और गुरु कभी भी स्टोन पे काम नहीं करते। गुरु डायरेक्टली यहाँ पर ईश्वर की आराधना, ईश्वर की जो है कृपा या ईश्वर को कैसे प्राप्त करना है, इस विषय के ज्ञान को यह दर्शाते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आप जो सोशल वर्क करेंगे, मंदिरों में काम करेंगे, मंदिर निर्माण के लिए काम करेंगे, ये सब मेन जुपिटर के काम है, जिसमें आप जन कल्याण के लिए बहुत बड़े स्तर का कोई ना कोई काम कर रहे हैं। तो ये स्टोन निकालने के बाद जो है बहुत ज़्यादा फ्री महसूस आप कर पाएंगे, या बहुत ज़्यादा लाइफ में जो फ्री विल है, यानी बहुत ज़्यादा जो रिस्ट्रिक्शंस या टब जो ट्रबल है या जो इनिशिएटिव लेने का बार बार सोच रहे ले नहीं पा रहे, तो वो झटपट आप ले लेंगे और कहीं ना कहीं पैसा भी बढ़ेगा, अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत बढ़ेगी। तो ये आप प्रैक्टिकल करके देखिएगा, क्योंकि इसका असर बहुत प्रोमिनेंट आपको देखने को मिलेगा। अंदरूनी मंगल से बहुत सारी रेखाएं आ रही हैं जो बार बार इस बात को दर्शा रही है कि थोड़ा सा क्रूर स्वभाव या एग्रेशन यहाँ पर ये हल्का सा दे रहा है मंगल, क्योंकि मंगल यहाँ पर तीव्र है, आपका मजबूत है। लेकिन सहयोगी रेखा है तो चिंता वाली बात नहीं है, इसने बहुत हद तक आपको बचाया है, आगे भी बचाएगा। किसी प्रकार के मंगल के दोष के अतिरिक्त आपको तकलीफ परेशानी नहीं आएगी, अथवा शारीरिक गठन या मानसिक बल दोनों कुल मिलाकर के ठीक रहेगा। फिजिकल फिट, मेंटली अलर्ट दोनों देखने को मिलेंगे। शुक्र विकसित अच्छा है तो लग्जरीज कंफर्ट बहुत शानदार अपने जीवन में आप उत्पन्न कर पाएंगे, अर्थात एक से ज़्यादा गाड़ी, घर बार का सुख, अच्छा रहन सहन, खान पान, अच्छी दिनचर्या, ऐशो आराम भरी जिंदगी, सारे कंफर्ट एवं लग्जरीज को एंजॉय करते हुए आप यहाँ देखने को मिलेंगे। जितनी भी हल्की फुल्की आड़ी रेखाएं सब अननेसेसरी वरीज को क्रिएट कर रही है, लेकिन कोई भी रेखा लाइफ लाइन को टच नहीं कर रही, तो मोस्ट प्रोबेबली अब फैमिली के रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस या स्ट्रगल नहीं आएगा। ऐसा शुक्र शौकीन किस्म का व्यक्तित्व देता है तो सारे शौक अरमान पूर्ण जो है कर पाते हैं। थोड़ा प्लेजर की रिक्वायरमेंट ज़्यादा देखने को मिलती है। चंद्र के ऊपर ऐसी आड़ी रेखा किसी न किसी प्रकार का एडिक्शन दे सकती है अथवा ध्यान भटकाती है, मन विचलित रहता है, रेस्टलेसनेस यहाँ देखने को मिलता है। इसलिए इस कंडीशन में बच्चियों की सेवा करना, बच्चियों को जो है कुछ ना कुछ खिलाते पिलाते या उनको पढ़ाई लिखाई की रिगार्डिंग सामग्री देना जो है ज़रूरी होता है। और जैसे कि यहाँ पर भी बताया गया कि आप शिव जी की आराधना करिए, तो शिव जी की आराधना के अतिरिक्त शिवलिंग पर अभिषेक करने से मन विचलित होना, मन जो है इधर उधर भटकना, बहुत ज़्यादा फियर या अननेसेसरीली अनसेटिस्फेक्शन आना, ये सारी चीज़ें ख़त्म होती हैं। मनी ट्रायंगल इनकम्प्लीट है तो पैसा आएगा बढ़िया, रुकने नहीं वाला है। खर्चे इतने ज़्यादा रहेंगे या किसी माध्यम से पैसा तो फिसल जाएगा हाथ से। तो ध्यान रहे, इन्वेस्टमेंट के ऊपर ज़्यादा ध्यान रखें और ज़्यादा धन अपने पास ना रखें तो ही आपके लिए ज़्यादा ठीक रहेगा। इसके अलावा यहाँ पर बात कर लें लेफ्ट हैंड में, तो लेफ्ट हैंड में देखेंगे तो यहाँ पर भी आपके लाइफ लाइन में चेंजेस हो रहा है। ये चेंजेस जो है अराउंड फोर्टी फोर और फाइव के आसपास में हो रहा है। तो इस पीरियड से लग्जरीज, कंफर्ट या फिर बर्थ प्लेस से दूर सेटलमेंट के चांसेस अच्छे दिखाई दे रहे हैं। और जो लक लाइन है वो सीधे सैटर्न तक पहुंचा है, तो यस एट द एंड आपको अपने लाइफ में full satisfaction, stability, internal peace, happiness सब मिलेगा। और थोड़ा सा जो है आपका माइंड जो है वो लाभ निकलवाने के प्रति ज़्यादा जागरूक है, इसीलिए आप जैसे ज़्यादा हर परिस्थिति, माहौल, व्यक्ति से कहीं ना कहीं लाभ निकलवा पाने में सक्षम दिखाई पड़ रहे हैं। इसीलिए बिजनेस में आप जाएंगे तो बहुत अच्छा इस माइंड का उपयोग आप कर पाएंगे। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।